प्रतिपक्ष की भूमिका रहती है। देश के संविधान में ये बात स्पष्ट है कि सत्ताधारी दल के साथ प्रतिपक्ष अनिवार्य है। दो बरस पहले भी यही विषय उठा था। एक सरकारी कार्यक्रम का आयोजन किया गया था जिसमें विपक्ष की कोई भूमिका नहीं थी। हमारी ऐसी अपेक्षा थी कि उस दिन जो हुआ और विपक्ष ने अपना रोष प्रकट किया, प्रोटेस्ट किया, उससे सरकार भविष्य में सचेत हो जाएगी और विपक्ष को सम्मान ऐसे अवसर पर देगी। जहां हम संविधान का सम्मान करते हुए, महामहिम राष्ट्रपति जी का सम्मान करते हुए ये बात स्पष्ट करना चाहते हैं कि अगर विपक्ष, चाहे नेता प्रतिपक्ष, विपक्षी दलों के नेताओं की संविधान दिवस के कार्यक्रम के आयोजन में व देश के प्रजातंत्र को, संविधान को जब हम सेलिब्रेट करें, उसका जश्न मनाएं, उसमें शामिल ना किया जाना केवल एक औपचारिक निमंत्रण, वो भी बैठने का समारोह के अंदर, वो स्वीकार्य नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री जी और BJP के नेतृत्व की विपक्ष की आलोचना इस विषय पे सही नहीं है, उसका कोई औचित्य नहीं है। सरकार को स्पष्ट करना चाहिए कि किस तरह से देश का शासन और प्रशासन चल रहा है। कोई अवसर ये सरकार नहीं छोड़ती जब संविधान और संविधान की परंपराओं को दबाकर निर्णय ना लिए जाएं। संसद के हर सत्र आरंभ होने से पहले महत्वपूर्ण कानून अध्यादेशों के माध्यम से बनते हैं, ऑर्डिनेंस के माध्यम से बनते हैं। जब तक एक राष्ट्रीय आपत्ति की स्थिति ना हो, एक ऐसा परिस्थितियां ना हो जब सरकार के लिए अनिवार्य हो संसद का सत्र से कुछ दिन पहले नया कानून का अध्यादेश लाना, वो नहीं किया जाना चाहिए। और इसीलिए इस देश के अंदर कई समस्याएं और विकट परिस्थितियां पैदा हुई हैं। इस सरकार ने जिस तरह से कानून बनाए, उससे समाज के अंदर उत्तेजना और सब टकराव की परिस्थितियां बनी। चाहे तीन कानून जो किसानों से संबंधित थे, कृषि कानून, हमने सरकार को समझाया था कि जल्दबाजी मत करें, कानून बनाने की एक प्रक्रिया होती है, संसद की समितियां हैं, स्टैंडिंग कमेटीज हैं, उनको जब कोई भी बिल भेजा जाता है उसकी जांच परख होती है और जो उससे प्रभावित होता है वर्ग या हमारे नागरिक, उनके विचार लिए जाते हैं, एक आम सहमति बना के देश के कानून बनते हैं। इस सरकार ने उस प्रक्रिया को दरकिनार कर दिया और वही कारण था कि एक साल लंबा आंदोलन भारत के किसानों का चला, 700 किसान उसमें शहीद हुए पर सरकार उसको वापस लेने पर मजबूर हुई। अगर विपक्ष की बात सुनी होती तो ये हालात देश के सामने ना आते। वो इतना बड़ा संकट और कष्ट जो देश ने देखा वो बिल्कुल ही जरूरी नहीं था। हम सरकार से कोई मांग तो नहीं करते, पर ये कहना चाहते हैं कि अभी भी समय है, अपनी कार्यशैली बदलें, इस मानसिकता को बदलें। सदन से पहले ही सरकार कोई ना कोई कदम हमेशा उठाती है जिससे तनाव बने और जिससे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय विषयों पर जो आवश्यक है वो सहमति ना बन पाए। Today is the Constitution Day which is being celebrated and we greet our fellow citizens on this occasion. It took a long time and after a brave struggle that not only our country attained its freedom but framed its own constitution. To be precise, it had taken in the Constituent Assembly 2 years, 11 months and 17 days for India's constitution to be framed. And the report of the drafting group, which was chaired by Dr. Ambedkar, was presented to Dr. Rajendra Prasad on the 25th of November 1949, and the Constituent Assembly adopted it on 26th of November 1949. Perhaps it's important also to mention that the drafting committee also included The brave freedom fighters and very tall men and women of this country, Sardar Vallabhbhai Patel, Maulana Abdul Azad, K.M. Munshi, Sarojini Naidu, just to name few. And they gave us this constitution which guaranteed not only a right to vote to all our adult citizens, guaranteed fundamental rights which are justiciable, equality and liberty. We as Indian National Congress remain firmly committed to uphold the spirit of the Constitution, which was the essence of which.
Other opposition parties who earlier in the day had boycotted the Constitution Day celebrations in Parliament, and now Congress defending its decision, saying, uh, you know, they, they boycotted the, the event because the BJP is hurting several constitutional agencies in India, and that there is a process to be followed while making laws. It's just not enough for the opposition to be called in, uh, you know, while the law, uh, when there is an event. Instead, they have to be involved while making laws.